यूपीएससी पीटी 2021 revision series में आपका स्वागत है। क्वेश्चन देखते हैं, Digitalpopualtionclock किस मिनिस्टर ने अभी हाल में इनोग्रेट किया है? देखिए, ये Digitalpopualtionclock जो है वो इनोग्रेट किया गया है भारती प्रवीण पवार के द्वारा, जो कि स्टेट हेल्थ मिनिस्टर हैं। ठीक है, स्टेट हेल्थ मिनिस्टर हैं भारती पवार ने इनोग्रेट किया है। कहाँ? दिल्ली में, इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ में। देखिए, Digitalpopualtionclock क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये जो है ये क्लॉक हमें मिनट बाय मिनट हमारे देश के पॉपुलेशन ग्रोथ के बारे में बताएगा। इस क्लॉक को इंस्टॉल किया गया है दिल्ली में। इसके अंतर्गत हमें I M R, T F R और एम एम आर के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। Digitalpopualtionclock जो है वो यूथ में अवेयरनेस लाने के लिए स्टैब्लिश किया गया है। I M R और एम एम आर क्या है? I M R यानी इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, जिसके अंतर्गत इन्फेंट यानी बच्चों की डेथ बताई जाएगी। 1000 बच्चों के लाइव बर्थ पे कितने बच्चों की डेथ हो जाती है, इस तरह के स्टेटमेंट आते हैं क्वेश्चन में, तो ध्यान से सुन ले। एम एम आर क्या है? मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। इसमें क्या होता है, कितनी विमेन का डेथ हो जाता है बच्चे की डिलीवरी के टाइम में, प्रेगनेंसी के टाइम में, 1 लाख लाइव बर्थ। ठीक है, तो इसमें ध्यान रखिएगा, इसमें 1000 लाइव बर्थ है और इसमें 1 लाख लाइव बर्थ है, तो दोनों में यही डिफरेंस होता है। स्टेटमेंट में ऐसा ही आता है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे। क्वेश्चन आगे देखते हैं। Centre for excellence for offshore wind agreement अभी साइन हुआ है। ठीक है, किस कंट्री के साथ साइन हुआ है? जी हाँ, डेनमार्क के साथ ये साइन हुआ है। देखिए, ये एक ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट है। इंडिया प्लान कर रहा है 30 gigawatt of offshore wind project 2030 तक स्टार्ट करने के लिए डेनमार्क के साथ एक डील साइन की गई है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इंडिपेंडेंस डे के स्पीच में कहा था कि 450 गीगावाट ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट कर लेना है 2030 तक। ठीक है, और इसी के अंतर्गत क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी में विंड एनर्जी भी एक पार्ट है, तो उसका जनरेशन हमें 30 गीगावाट करना है। ठीक है, ध्यान रखें। ये प्रोजेक्ट बहुत ही बिग प्रोजेक्ट है, ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट, जो कि लद्दाख एंड अंडमान निकोबार में किया जा रहा है। ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट तमिलनाडु में भी अभी स्टार्ट कर दिया गया है। तो ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट की बात की जाए तो वो लद्दाख और अंडमान निकोबार में है, लेकिन विंड एनर्जी की प्रोजेक्ट की बात की जाए तो वो है तमिलनाडु में। तो ध्यान रखें। आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज है ये और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ही यहाँ पे डिस्कस किया जा रहा है क्योंकि एग्ज़ाम बहुत पास है। देखिए, एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़, हु बिकम, देखिए एक बहुत important news, who become the chairman of National Commission for Minority. तो कौन बन गए हैं चेयरमैन? तो वो है इकबाल सिंह लालपुरा। देखिए इकबाल सिंह लालपुरा जो है वो नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी है। ये एक कमीशन, एक बॉडी है जो कि बनाया गया था 1992 में। इसके अंतर्गत माइनॉरिटी को भी एक स्पेशल प्रोविज़न दिया जाएगा और स्टेचुरी एक्ट आया था 1993 में, जिसके अंतर्गत एक कंप्लीट बॉडी है जिसका नाम है National Commission for Minority. National Commission for Schedule Caste के भी चेयरमैन अभी हाल में अपॉइंट हुए हैं, जिनका नाम है Vijay Sampla. National Commission for Minority थोड़ा डिटेल में जानते हैं। देखिए नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि माइनॉरिटी केयर के लिए देखता है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 29 और 30 माइनॉरिटी के बारे में बताता है, जिसके अंतर्गत लिंग्विस्टिक और रीजनल रिलीजनल माइनॉरिटी है इंडिया में। अभी टोटल कितने हैं? तो टोटल अभी 6 हैं। कौन कौन से? जैन, क्रिश्चियन, मुस्लिम, सिख, ठीक है, जुरिस्टनम, तो ये छः हैं अभी भी minority. National Commission for Schedule Caste chairman कौन अपॉइंट हुए हैं? वो है विजय सांपला। आगे बढ़ते हैं सीरीज में। सरदार धाम भवन बनाया गया था गुजरात में, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी वहाँ इनॉग्रेट किए हैं। ये गर्ल और बॉयज़ जो रूरल एरियाज़ में हैं उनको कोचिंग फैसिलिटी देने के लिए स्टार्ट किया गया है ताकि वो बेटर करियर अपॉर्चुनिटी बना पाएँ। आगे बढ़ते हैं। MSP for rabi crops change कर हो गया है। वीट का जो एमएसपी है वो बढ़ के हो गया है 2015, बार्ली का 1635, ग्राम का 5230, ठीक है, तो ध्यान रखें इस तरह से बढ़ गया है। यूपीएससी में क्वेश्चंस आते हैं इनसे, तो ध्यान दें। वीट, बार्ली, ग्राम, मसूर, रैपसीड, सैफ्लावर, सबसे ज़्यादा किसका बढ़ा है? सबसे ज़्यादा जो चेंज हुआ है वो है मसूर का, ठीक है, 7.84% के ग्रोथ है, 5500। आगे बढ़ते हैं। पीएम Svavinidhi स्कीम, बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम, ये स्ट्रीट वेंडर के लिए स्टार्ट किया गया है, जिसके अंतर्गत स्ट्रीट वेंडर को सपोर्ट किया जाएगा। दस हज़ार रुपया उनको लोन दिया जा रहा है ताकि वो फिर से अपने बिजनेस को स्टार्ट करें। कोविड के कारण वो घर वापस चले गए थे, तो फिर से वो रोड पे मतलब अपना दुकान लगाएं, इसके लिए दस हज़ार रुपया दिया जा रहा है। स्ट्रीट वेंडर स्कीम है Svavinidhi स्कीम। एनआईआरएफ का रिपोर्ट आया है जिसमें टॉप इंस्टीट्यूट कौन है? आईआईएससी बेंगलोर पहला, दूसरा आईआईटी मद्रास और तीसरा आईआईटी बॉम्बे। एनआईआरएफ यानी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ Research fellow, national institute and research fellow, जो कि इंडियन इंस्टीट्यूट को रैंकिंग देती है। ये teaching learning resources graduation outcome के बेसिस पे रैंकिंग दी है, जिसमें टॉप है आईआईएससी बैंगलोर। आगे बढ़ते हैं। अभी हाल में एक नया north most island, world northern most island select किए गए हैं, मतलब नया नॉर्दर्न मोस्ट आइलैंड बना है, कौन सा? जी हाँ, ये है क्यूकिरताक अवर्नर लेक। ध्यान रखें, कुकिरताक अवर्नर लेक। देखिए, northern most island of world ने डिक्लेयर किया है Qeqertaq Avernerleq as a new northern most piece of island. Group of scientist ने डिस्कवर किया है। ये जो है, ये आइलैंड जो है वो ग्रीनलैंड के पास है, यहाँ पे पिक में दिख रहा है, ठीक है, न्यू आइलैंड डिस्कवर्ड किया गया है।